हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. बहुत सारे लोगों का कंटिन्यूस एक सवाल है, एक क्वेरीज है कि भाई जोड़ों में दर्द होता है, सूजन आती है और मॉर्निंग स्टिफनेस रहती है, मूवमेंट नहीं होती है प्रॉपरली, तो आखिर क्या उसके पीछे कारण है। आज हम आपको ये बताएंगे कि बॉडी के अंदर यदि आपको swelling है, बॉडी के अंदर यदि आपको स्टिफनेस है, आपकी जॉइंट की मोबिलिटी यदि सफ़र कर रही है और आप वॉक नहीं कर पाते या आप एक्सरसाइज नहीं कर पाते या बॉडी आपकी स्टिफ रहती है, तो फिर उसका कारण क्या हो सकता है। कुछ सिम्टम्स के आधार पे और उसके कुछ कारण होते हैं, यदि आप उसको समझ लें तो फिर आप इन सब चीज़ों को डील भी कर सकते हैं। तो किडनी डिसीज़ सबसे बड़ा कारण है swelling का, स्टिफनेस का, इन्फ्लामेशन का। यदि आपकी किडनी की फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं है, यानी किडनी आपकी यदि प्रॉपर फिल्ट्रेशन नहीं कर रही है, टॉक्सिन्स को बाहर नहीं निकाल रही है, फ़िल्टर नहीं कर रही है, तो बहुत सारे केसेस में देखा जाता है कि आपको स्टिफनेस रहेगी, इन्फ्लामेशन रहेगा, थकान रहेगी और आप आ, मतलब लैक ऑफ एनर्जी फील करेंगे। क्योंकि क्रिएटिनाइन और जो यूरिक एसिड है, दोनों कंपोनेंट डायरेक्टली swelling के लिए, स्टिफनेस के लिए, पेन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल हैं। यदि आपका यूरिक एसिड बढ़ जाता है या आपका क्रिएटिनाइन बढ़ जाता है या आपका यूरिया या बढ़ जाता है, तो फिर आपको स्टिफनेस, पेन, जॉइंट इन्फ्लामेशन ये सब सामना करना पड़ेगा। और यदि ये कंटिन्यूस बढ़ता रहे, थर्ड स्टेज में यदि ये आ जाए, तो फिर आपकी जो किडनी है उसकी वजह से ना केवल इटसेल्फ किडनी डैमेज होगी बल्कि बॉडी के दूसरे पार्ट भी डैमेज हो सकते हैं। नंबर टू पे है जो बहुत कॉमन है, थायराइड का प्रॉब्लम। थायराइड का प्रॉब्लम डे बाई डे बढ़ रहा है क्योंकि थायराइड का प्रॉब्लम भी एक लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम है। थायराइड का प्रॉब्लम जिन लोगों को होता है यानी हाइपोथायराइडिज्म, इसका मतलब है कि थायरोक्सिन सोडियम जो हार्मोन्स हमारी थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होता है, यदि उसका प्रोडक्शन कम हो जाता है तो हमारी बॉडी के अंदर डीमिनरलाइजेशन यानी कि मिनरल्स, कैल्शियम, विटामिन डी, ये सब एब्जॉर्प्शन बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होता है और इससे फिर हमारे जॉइंट में इन्फ्लामेशन, स्टिफनेस, swelling और कई बारी तो प्रॉपर टेंडर, प्रॉपर swelling भी दिखाई देता है और उससे दर्द होता है। तो ये एक समस्या है। नेक्स्ट है आपका हार्ट डिसीज़। हार्ट डिसीज़ में बहुत कॉमन है कि जिन लोगों का आपने सुना होगा कि भाई बाल ख़राब हो गया है या हार्ट में सूजन आ गई है या फिर उसकी फंक्शनिंग प्रभावित हो गई है आ, तो उसमें हम आ, आपने देखा होगा कि डॉक्टर बीपी की दवाई के साथ साथ कुछ डायूरेटिक देते हैं जिससे कि यूरिन आउटपुट बढ़ जाता है और उसके बढ़ने से फिर आपकी swelling भी कम हो जाती है। यानी यदि आपको दिल की बीमारी है तब भी आपको swelling आ सकती है, स्टिफनेस हो सकती है, दर्द हो सकता है, हैवीनेस हो सकता है, एडिमा हो सकता है। इसके बाद आता है कि लिवर डिसीज़। यदि आपका लिवर फैटी है या अल्कोहलिक लिवर डिसीज़ है या आपके जो एंजाइम्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं ड्यू टू एनी रीज़न, तो फिर आपको स्टिफनेस होगी, इन्फ्लामेशन होगी, लेक ऑफ एनर्जी लगेगा और फंक्शनल, फंक्शनल वीकनेस आ सकती है और आपको फीवर होगा। आ, उसके बाद है वेरिकोज vein डिसीज़, डीवीटी जिसे हम कहते हैं। तो यदि आपको वेरिकोज vein का प्रॉब्लम है, यदि आपकी वेन्स में इन्फ्लामेशन है, स्टिफनेस है और आपका जो लिम्फेटिक सिस्टम है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, इसका मतलब है कि जो ब्लड के लेवल पे जो गंदगी है यदि वो पूरी तरह से नहीं निकल रही है तो फिर आपको डीप vein थ्रोम्बोसिस हो सकता है। That is also responsible for leg edema and the swelling of joint. इसके बाद आता है deficiency vitamin D and the serum calcium. Serum calcium की लगातार यदि कमी बनी रहे, विटामिन डी की यदि लगातार कमी रहे, जिंक, सोडियम, पोटेशियम यदि इन सब की मिनरल्स की यदि कमी रहे तो आपको लेग एडिमा हो सकता है, swelling हो सकती है। नेक्स्ट है, बहुत कॉमन है, जिसे हम उस कंडीशन को फाइब्रोमलेजिया कहते हैं, जिसमें कि हाथ पैरों में सूजन आ जाती है, झंझनाहट होती है, स्टिफनेस होती है, पेन रहता है। लेक ऑफ एक्सरसाइज, यदि आप लगातार एक पोस्चर में बैठे रहते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते, आपका मूवमेंट बहुत कम है, तो फिर आपको लेग एडिमा हो सकता है, swelling हो सकती है, स्टिफनेस हो सकती है और जॉइंट पेन की समस्या आपको आ सकती है। तो यदि आपको लेग एडिमा है आ, या पूरी बॉडी पे आपको एडिमा है, swelling है, स्टिफनेस है, पेन है और आपको फंक्शनल वीकनेस लगती है और आप अच्छे से एक्सरसाइज नहीं कर पाते, तो फिर आप इन सब पे ध्यान दीजिए और ये रूट कॉज हैं, इनको फिर आप डील करिए। यदि आप डील नहीं कर सकते हैं और लगातार आपको प्रॉब्लम बनी रहती है तो आप अपने सिम्टम्स को फिजिशियन से डिस्कस करिए और इसका ट्रीटमेंट लीजिए। Thank you very much and take care yourself.